हेलो स्टुडेंट्स, क्लास से 11th elements of mathematics foundation book जो की NCERT पर बेस्ट है, उसकी exercise 10.1 का अपने introduction देख लिया होगा previous वीडियो में, और अब exercise 10.1 को आज complete करेंगे, हाँ, एक चीज और, यह जो exercise 10.1, इस में जो इसके main main question है, वो मैं यहाँ पर करवा रहा हूँ, और कौन-कौन से question मैं यहाँ पर ask करवाँगा आपको, question number 7, 9, 12, 14 and 15, बाकी जो question है, वो आप 10th class में करते आए हो, तो वहाँ से आपको खुद करने हैं, ठीक है, तो 7th question को देखत इसने condition apply कर दिये, section formula से हमको prove करने, अगर यह नहीं बोलता कि section formula apply करो और prove करो, तो हम कैसे करते हैं, जो area of triangle उसको 0 की equal कर देते, ठीक है, 1 by 2, x1, y2, minus y3 वाला जो formula था, बड़ाजा, उसमें value put करते, x1, y1, x2, y2, x3, y3 आपके पास है, equal 0 करते, और बस, answer आजा था, 0 की equal कर थी, ठीक है, 0 आजान चीए था इसका, लेकिन section formula apply करके कैसे prove करें, इन 3 points को को linear कैसे करें, तो उसके लिए section formula क्या कहते हैं, कोई भी एक line है, और उस line के जो 2 points है, A और B, जैसे कि मैं A point के coordinate ले रहा हूं, minus 3 और minus 2, और B point के coordinate ले रहा हूं, 5, 2, ठीक है, तो जो तीसरा point है, वो अगर इस space आ जाए, इस line के उपर आ जाए, तो तीनों को linear हो जाएंगे ना, तो मैं यह मान के चल रहा हूं कि जो तीसरा point है, C point, जिसके coordinate है 1,0, यह इस line पर है, ठीक है, अगर यह इस line पर है, तो को linear होगा, ठीक है, यह इस line पर है, तो इसको bisect भी करेंगा, किस ratio में क कर रहे है, ओके, ठीक है, तो यहां से जो आपको M1 ratio M2 मिलेंगे, X coordinate के साथ, और Y coordinate के साथ, दोनों से हमाने चीए, अगर दोनों से हमागे, इसका मतलब यह बिलकुल इस line के उपर है, मतलब तीनों point को linear है, ठीक है, तो यहां पे जो X coordinate है, X coordinate, चलो मैं formula लिक देता हूं पहल में divide करता है, तो उसके X और Y coordinate किसकी को लगते हैं, X coordinate होगा, M1 X2 plus M2 X1 upon M1 plus M2, और Y coordinate M1 Y2 plus M2 Y1 upon M1 plus M2, ठीक है, अब इसमें आप पे देखो, X coordinate क्या है, इसका 1 है, 1 equal, यहां से X coordinate, value पूट करो, M1 X2, X2 क्या है, 5, M1 X2 plus M2, M2 क्या है, M2 तो M2 यह, X1, X1 क्या है, minus 3 है, upon M1 plus M2, इनको इदर लेओ, M1 plus M2, इदर 5 M1, minus 3 M2, अब यह इदर आएगा तो 4 M1, और यह इदर आएगा तो 4 M2, 3 plus 1, 4, ठीक है, तो M1 ratio M2 क्या है, 1 ratio 1, मतलब 1 आया, M1 ratio M2, अब आप Y coordinate लेके इसमें value पूट करोगे, तो वो भी same आना चाहिए, तब ही यह को linear हो सकते है, ठीक है, तो जो इसका Y coordinate है, Y coordinate क्या है, 0, equal M1 Y2, M1 Y2, Y2 क्या है 2, plus M2 Y1, Y1 क्या है, minus 2, ठीक है, अपोन M1 plus M2, यह इदर आके 0 हो गया, इदर बचा 2 M1, minus 2 M2, इसको इदर ले आओ, 2 M2 और इदर 2 M1, 2 से 2 cancel, यहां पे 1, कब जब M2 से मैं divide कर दो, तो M1 upon M2 क्या आगया, 1 आगया, और यहां पे क्या था, यहां पे B1 था, इसका मतलब यह जो तीसरा point है, बिलकुल इन दोनों को join करने वाली line के उपर यह है, ठीक है, इसका मतलब क्या हो गया, A, B और C, तीनों point को linear है, ओके, next question number 9, determine the ratio in which the line 2X plus 3Y plus 7 equals 0, divides the join of 3,4 and 7,8, देखो यह क्या कह रहा है, यह कह रहा है कि इन दोनों points को join करने वाली इसको किस ratio में डिवाइड कर रही है, वो ratio हमको find करना है, suppose M1 ratio M2, ठीक है, तो M1 और M2 हमको find करने है, ओके, तो यहाँ पे, जिस point पे यह इसको divide कर रही है, वो point AB पे होगा, ठीक है, वो मैंने letter किया P है, जिसके coordinate है X, Y, तो जो point P है, उसका X coordinate क्या होगा, M1, X2, plus M2, X1, upon M1 plus M2, ऐसे ही Y coordinate point करो, M1, Y2, Y2 क्या है, 8 है, plus M2, Y1, upon M1 plus M2, ठीक है, X और Y coordinate मैंने letter किये, point P के, अब यह जो point PA common point हो गया, इस line का भी और इस line segment का भी, है ना, तो यह जो point PA इस line पर है, इसका मतलब यह point PA, इस line के equation को satisfy करेगा, मतलब यहाँ पे जो X और Y है, उनकी value यह put कर दो आप, ठीक है, 2 into X, X बोले तो, 7 M1, plus 3 M2, upon M1 plus M2, plus 3 Y, 3 into Y, Y क्या है, Y है, 8 M1, plus 4 M2, upon M1 plus M2, plus 7 equal 0, 2 को उपर multiply कर दो, 14 M1, plus 6 M2, और LCM से में, तो यहाँ पे क्या हैगा, 24 M1, plus 12 M2, plus 7 M1, plus 7 M2, ठीक है, LCM क्या था, इन तीनों का, M1 plus M2, और वह जो LCM था, उसको उदर transfer कर दो, बन्किया 0, खतम कर नहीं, अब देखो, M1 कितने होगे, 14, 24, और 7, 14, और 7, 21, 21 इसमें plus करो, 45, M1, M2 देखो, यह रहा और यह रहा, 18 होगे, ठीक है, 18 और 7, 25, plus 25 M2, equal 0, अब उसको transfer कर दो, 45 M1, equal minus 25 M2, हमको तो M1 ratio M2 चीना, मतलब M1 upon M2 हमको find करने, M1 upon M2, क्या हैगा, minus 25 upon 45, cancel करो, minus 5 upon 9, यानि ratio क्या है, minus 5 ratio 9 आया, ठीक है, minus में आ रहा है, मतलब externally divide कर रहोगो, तो यह इसका answer होजाएगा, next question number 12, आपको यह 3 points दे रहे, जिनके coordinate आपको दिख रहे होगे, ठीक है, यह को linear है, यह हमको दे दिया, तब हमको प्रूव करने हैं कि यह relation आएगा, A में, B में, A डेस में, और B डेस में, ठीक है, तो यहां पे देखो, यह 3 points को linear है, अगर यह 3 points को linear है, तो area of triangle equal 0, लेकिन area of triangle में जो आगे 1 by 2 होता है, उसको भी 0 की तरब बेज़ दो, मतलब अंदर वाला जो भी material है, bracket का अंदर वाला, equal 0 बचा, ठीक है, अब वो अंदर वाला क्या था, वो था, x1, y2, minus y3, plus x2, y3, minus y1, plus x3, y1, minus y2, equal 0, अब इसमें आपको x1, y1, x2, y2, x3, y3, put करने, x1, y1, x2, y2, x3, y3, ठीक है, x1, a, bracket, y2, y2 क्या है, b, minus y3, y3 यह पूरा है न, लेकिन आगे minus है, तो दोनों के sign change कर दो, तो, minus b, plus b, dash, plus x2, a, dash, y3, b, minus b, dash, minus y1, b, plus x3, a, minus a, dash, into y1, b, minus y2, b, dash, equal 0, यह b, cancel हो गया, ठीक है, और यहाँ पर a को अंदर multiply करो, यह 2b dash है, 2b dash into a, 2ab dash, अब a को b से करो, a, b, a dash को, plus minus minus, अंदर minus के न, तो minus हो गया, a dash b dash, plus a को दोनों से कर दो, a, b, minus a, b dash, minus a dash को दोनों से करो, minus a dash b, और minus minus plus a dash b dash, equal 0, positive a dash b dash, और negative a dash b dash कैंसल हो गया, a dash b, और और देखो, यह plus a b minus a b कर गया, ठीक है, और क्या बच्चा, और आपको मिल रहे है, यह a dash b, minus के इदर आएगा, तो plus हो जाएगा, a dash b, अब यह दोनों से में, a, b dash, 2 minus 1, 1, a, b dash, ठीक है, a, b dash, equal a dash b, हैंस, प्रूव, next question number 14 को देखते हैं, find the equation of locus of a point, which moves, so that it's a distance from x axis twice, it's a distance from the y axis, देखो, एक point दरिखा आपको, coordinate plane में में, एक point लेता हूँ, पी, जिसके coordinate मैंने लेट कर लिए, x, y है, ठीक है, अब यह जो पी point है, किसी भी quadrant में आव सकता है, first में, second में, third में, fourth में भी, द्यान रखना, ठीक है, आगे बताऊंगा, कैसे करने है, इसको, अलग-अलग quadrant ले, तो क्या करने होगा, देखो तो, यहाँ पे मैंने एक point लिया, P, जो कि first quadrant में है, और इसने बोल रख है, कि इस point P, x axis से distance, यह x axis है ना, line से point की distance कैसे find करते हैं, उस पे perpendicular truck करके, ठीक है, तो यह जो perpendicular distance है, यह मानलो, A है, तो आपको restriction क्या रख है, इसने P, A, यह जो distance है ना, P, A, यह कितनी है, इस point की y axis से जितनी distance है, उसका double है, ठीक है, इस point की y axis से distance, यह perpendicular distance, यह मालूब B point है यानि जितना BP है उसका double है ठीक है अच्छा अब देखो यह distance आपको निकल नहीं है अब यह distance निकालोगे इसके coordinate आपके पास है तो यह y के parallel लेना तो इसका y coordinate देख लो y coordinate क्या है y है ठीक है तो यह distance कितनी बनी जाएगी वाई पी एक इतना हो गया वाई वैसे आप निकाल सकते हो कैसे distance पॉर्मला से इस point के coordinate होगे x,0 और इसके होगे 0,y x to minus x on square plus y to minus y on square root के अंदर ऐसे distance निकाल सकते हो मैं डारेक्ट निकाल रहा हूं क्योंकि x y plane में आपको एक point दे रखा है तो पहले यह पियुक्याकि रिप्रीजंट करते है x अक्सonces इसकी distance दूसरे वाला एक सक्से से distance को रिप्रेजेंट करता है जो कि y के पैरलल है ठीक है तो p a कितना आया y आया 2 into p b हाँ एक चीज और distance है ठीक है अब मैं वह बात बताता हूं आपको quadrant अगर इसमें होता इसमें होता इसमें होता तो क्या करते इसमें होता तो x और y दोनों positive नहीं आती negative आती है ना ओके अब यह mode अटाओ mode का बटेगा जब आप square कर दोगे ठीक है तो y square और इधर 4x square यह equation आ गया यहां पर भी छोड़ सकते हो और अगर आप इसको square 4 में ना लिखो तो y find कर लो मतलब root करोगे तो यह क्या एगा 4 क्या एगा plus minus 2 और यह बंसाएगा x यह भी ठीक है और यह भ negative हो जाएगा x positive यहां पर ले रहे हो तो x positive y negative इसलिए मैंने दोनों पर mode apply किया है mode कब अटापते है जब आप square करोगे दोनों तरफ ठीक है और यह तो यहां पर छोड़ दो आप यह square में नहीं रखना चाहो तो इधर root हो जाएगा और वह बार आएगा तो plus minus 2 के साथ आएग then find the equation of its locus देखो यह कह रहा है कोई एक point है suppose मैंने वह point पी लिया जिसके coordinate है x और y अब यह कह रहा है कि यह जो point है ना यह जो दो fix point है एक यह और एक यह यह fix point मैं a लेट करता हूं जिसके coordinate है a,0 और दूसरा b minus a,0 तो यह कह रहा है कि यह जो distance है pa और यह जो distance है pb इन दोनों का square करो और दोनों का difference और वह 2a है ठीक है तो यह distance निकाल लो पहले distance pa और उसका square भी करने है तो pa square distance formula root के अंदर था square करोगे तो root अट गया क्या बचा x2 minus x1 whole square plus y2 minus y1 whole square यहनि x minus a whole square plus y minus 0 whole square expand कर दो इसको x square plus a square plus y square minus 2ax ठीक है अब distance निकालो pb और उसका भी square करने है तो x minus minus plus हो गया x plus a whole square plus y square इसको भी expand कर दो pb square x square plus y square plus a square plus 2ax ठीक है अब यह कह रहें इन दोनों का difference pa square minus pb square ओके वो कितना है वो 2a है ठीक है difference difference क्यों होता है maximum minus minimum largest minus smallest value ठीक है वो negative नहीं आता है difference तो आप इसको mode मिलोगे ओके तो pa square और pb square को माइनस करना है ठीक है pa square यह वाला कहां है pa square यह वाला x square plus a square plus y square minus pb square इसको करोगे minus to sign change minus x square minus a square minus y square और यह plus था minus होजाएगा 2a x एक चीज और बचगी नहीं यहापर minus 2a x और था इसका तो वह मैंने यहापर लिख दिया है ठीक है और वह distance कितनी है 2a है x square cancel हो गया a square cancel हो गया y square cancel हो गया यह हो गया minus 4a x क्या हो गया minus 4a x और इधर 2a अब मोड अटा होगे तो मोड कैसे अटेगा प्लस या माइनस के साथ देखो इससे यह जो मोड है ना इससे माइनस 4a को बार निकालेगा तो प्लस 4a कर देगा 4a मोड के अंदर तो x बचा equal to a x यह अपोन में जाएगा तो 1 by 2 बचेगा ठीक है मोड x equal 1 by 2 मोड x का मतलब x positive भी हो सकते है negative भी हो सकते है ठीक है ना तो आपको plus minus से यहाँ पर multiply करने है तो प्लस माइनस यहाँ पर किया है मैंने ठीक है तो प्लस माइनस यहाँ पर उसको transfer कर ओगे तो 1 by 2 positive negative हो साएगा तो यह आपका answer होगा मतलब यह उस locus का equation होगा ठीक है